आज के लेक्चर में हम छः नंबर से शुरू करेंगे, जिसमें लिखा है पीछे का शोल्डर का रेडी और कटिंग मार्क करे घड़ी भाग में और अस्थाई खड़े में सीधा मार्क करे। मेजरमेंट चार्ट में देखें छः नंबर पीछे का शोल्डर का नाप है पंद्रह इंच, उसका डिवाइड टू किया घड़ी भाग में साढ़े सात इंच। अब यहाँ पर आधा इंच दबाव लेना चाहते हैं तो आधा इंच का मार्क करें, अथवा जीरो पॉइंट पच्चीस और वन पॉइंट मार्जिन लेना चाहते हैं तो उस तरह से आपको मार्क करना है। हम यहाँ पर जीरो पॉइंट पच्चीस एंड वन पॉइंट मार्जिन का मार्क लेंगे तो टोटल हमें सात पॉइंट पचहत्तर और एक पॉइंट कटिंग करना होगा। यहाँ पर देखें छः नंबर ये पीछे का शोल्डर का रेडी मार्क, यहाँ पर साढ़े सात इंच रेडी है और उसके बाद दबाव के लिए ड्राफ्टिंग में आधा इंच रखा है, लेकिन हम यहाँ पर कपड़े में जीरो पॉइंट पच्चीस एंड वन पॉइंट मार्जिन रखेंगे। यहाँ पर साढ़े सात इंच रेडी और उसके बाद zero point two five and one point margin का मार्क करना है। अब यहाँ पर total seven point seven five and one point यहाँ पर मार्क करना है। अब यहीं से इस तरह हमें जो मार्जिन का मार्क है वही सीधा मार्क करना है। जो साढ़े सात इंच रेडी है यहाँ पर सिर्फ थोड़ा सा ही मार्क करना है। अब सात नंबर में लिखा है गले की ब्रॉडनेस का मार्क करें, यह कटिंग मार्क है और खड़े में सीधा मार्क करें। नेक ब्रॉडनेस का रेगुलर माप के लिए बॉडी माप अपर चेस्ट का बाहर से भागाकार करें। तो यहाँ पर अपर चेस्ट का बॉडी मेजर है थर्टी फाइव इंच, उसका बारह भाग करने पर जवाब आता है टू पॉइंट नाइन वन यानी two point seven five and one point neck की ब्रॉडनेस का मार्क आएगा। और यहीं पर हमें ये खड़े में सीधा मार्क करना है जैसा ड्राफ्टिंग में है two point seven five and one point. यहाँ पर सात नंबर में लिखा है गले की ब्रॉडनेस कटिंग मार्क। अब नेक्स्ट पॉइंट आठ नंबर में लिखा है शोल्डर स्लोप का मार्क करें, यह कटिंग मार्क है। बॉडी माप लेते समय हमेशा शोल्डर डार का माप ले। मेजरमेंट चार्ट में देखें आठ नंबर में शोल्डर स्लोप का माप है वन एंड वन पॉइंट। तो जहाँ पर बैक शोल्डर का रेडी नाप का मार्क किया है वहीं से शोल्डर स्लोप का मार्क करना है। आठ नंबर में लिखा है शोल्डर स्लोप रेडी मार्क, तो वन एंड वन पॉइंट यहाँ से मार्क करना है। यहाँ मार्जिन की तरफ से मार्क नहीं करना है। यहाँ पर वन एंड वन पॉइंट का मार्क करना है। अब नेक ब्रॉडनेस से ये मार्क के साथ मिलाते हुए ये एक सीधा मार्क करना है। नौ नंबर में लिखा है रेडी कमर राउंड का चौथा भाग का मार्क करें और मार्जिन का माप अलग से रखें। आप जितना मार्जिन रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। ड्राफ्टिंग में देखें नौ नंबर में कमर राउंड का मार्क और मार्जिन मार्क, यहाँ पर सवा इंच का मार्जिन का मार्क रखेंगे। जो रेडी नाप है यहाँ पर साढ़े आठ इंच है। तो मेजरमेंट चार्ट में नौ नंबर में देखें कमर राउंड है इकतीस इंच, हमने प्लस तीन इंच लूजिंग लगाया है तो टोटल बना है चौंतीस इंच। उसका डिवाइड फोर करने पर आएगा साढ़े आठ इंच, चौथा भाग रेडी।
हमें यहाँ पर कमर राउंड पर इतना नाप करना है, ये साढ़े आठ इंच रेडी और मार्जिन के लिए सवा इंच अलग से। दस नंबर में लिखा है रेडी cut round का चौथा भाग का मार्क करें और मार्जिन का माप अलग से रखें। मेजरमेंट चार्ट में देखें cut round का बॉडी मेजर है 38.50 प्लस डेढ़ इंच लूजिंग लगाया है तो 40 रेडी बना है, तो उसका चौथा भाग करने पर यहाँ पर 10 इंच बना है, तो यहाँ पर हमें 10 इंच का मार्क करना है और मार्जिन का सवा इंच अलग से करना है। ड्राफ्टिंग में ड्रॉ किया है वैसे कट लंबाई पर cut round का नाप किया है ये 10 इंच और उसके बाद सवा इंच मार्जिन अलग से। इस तरह आपको ड्राफ्टिंग के साथ मार्किंग करते रहना है ताकि आपको सीखने में बहुत आसानी रहे। आप एक ही बार सीखोगे और पक्का सीखोगे। अब नेक्स्ट नंबर दस बी में लिखा है हिप राउंड का माप चेक करें। कंस में लिखा है वैकल्पिक कुर्ती का कट हिप लंबाई तक रखा है तो यह माप चेक करें। हमने यहाँ पर हिप लंबाई का मार्क नहीं किया है इसलिए हिप राउंड का माप चेक नहीं करना है। अब नेक्स्ट पॉइंट ग्यारह नंबर में लिखा है घेर राउंड का चौथा भाग का मार्क करें और मार्जिन का माप अलग से रखें। जहाँ पर कुर्ती का लंबाई पूरा होता है वहीं पर घेर राउंड का मार्क करना है। घेर राउंड के लिए आपने cut round का जितना नाप रखा हो उतना नाप यहाँ पर रख सकते हैं। cut round का नाप दस इंच है तो यहाँ पर आप दस इंच रख सकते हैं। इस तरह इसको स्ट्रेट घेर बोला जाता है। अगर आपको थोड़ा घेरा ज़्यादा बनाना है तो यहाँ पर आप आधा इंच और भी ज़्यादा बना सकते हैं। ड्राफ्टिंग में cut round का नाप दस इंच है तो घेर राउंड का नाप भी दस इंच रखा है, तो हम भी यहाँ पर दस इंच पर ही मार्क करके बनाएंगे। ये दस इंच घेर राउंड का रेडी मार्क और सवा इंच मार्जिन का मार्क अलग से। अब नेक्स्ट पॉइंट बारह नंबर में लिखा है कमर लंबाई से कट लंबाई तक स्केल का गोलाई वाला शेप से मार्क करें। हमें यहाँ कमर की तरफ पहले ये आर्म करवा स्केल से गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। यहाँ दोनों तरफ आधा आधा इंच पर छोटा सा मार्क करना है और कट लंबाई से 0.25 इंच ऊपर की तरफ एक छोटा मार्क करके यहाँ पर यह सीधा मार्क करना है। ये दोनों मार्क को मिलाते हुए इस तरह से आपको ये गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। इस तरह से मार्क करने पर यहाँ कमर की तरफ कोना नहीं आएगा और ना ही कट की तरफ कोना आएगा। अगर आप डायरेक्ट इस तरह से मार्क कर लेंगे तो देखिए यहाँ पर ये कोना बन रहा है। आपने इस तरह का सिलाई लगाया हो, फिर जब कस्टमर पहनते हैं तो यहाँ कट की तरफ से कोना निकल आता है। इसलिए यहाँ पर जैसे हम समझा रहे हैं वैसे ही आपको पहले से मार्क करना है। अब यहाँ से मार्जिन का मार्क अलग से करना है। अब नेक्स्ट पॉइंट तेरह नंबर में लिखा है कट लंबाई से कुर्ती की लंबाई तक स्केल से सीधा मार्क करें। यहाँ पर हमने जो जो पॉइंट समझाया है उसी के अनुसार आपको मार्क करना है, प्रैक्टिस करना है ताकि अंदर की तरफ भी एकदम साफ मार्किंग हो सके। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में चौदह नंबर का पॉइंट से समझेंगे। आज का ही आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।